रानू और राजु चरिया की बेटी अब बरी हो गई थी, रानू अब अपनी बेटी की शादी करने वाली थी, गुर्या की शादी के लिए सभी चीजे उसके पापा ले आये थे, तब तक गुर्या भी नदी से पानी पेकर आ गई, तब उसके मा बोलती है बेटी गुर्या अ उसे पूछती है, रानू अपनी गुलिया की शादी कब है, तब रानू बोलती है, गोरी बहन गुलिया की शादी कल ही है, तब तक गुलिया भी वहाँ पर आ जाती है, रानू बोलती है, गुलिया तुम घर पर ही रहना पापा तुम्हारे लिए गहने लाने गए है, तुम कह बहार नहीं चले जाना मैं और गोरी बहन नदी पर से आते हैं पानी पीकर तब गुलिया सोचती है कि मां को कैसे बताऊं कि मैं किसी और से प्यार करती हूँ तब तक गुलिया जिस से प्यार करती थी वो वह उपर आ जाता है गुलिया उससे पूछती है चंदू क्या आपकी म मान गई हमारी शादी के लिए चंदू बोलता है गुलिया मेरी मान नहीं मान रही है हमारी शादी के लिए फिर गुलिया बोलती है ठीक है चंदू जी में आ जाओंगी चंदू बोलता है कि गुलिया तुम्हारे पापा जो गहने और सामान लाए है वो भी आपने साथ लेते पिर रात हो जाती है, तब गुलिया उठकर अपनी मापापा को देखती है, फिर वहां से अपने गहने और सारा सामान लेकर चली जाती है, फिर चंदू और गुलिया एक।